सो, ये multiple body lipoma, huge big lipomas, multiple lipomas को हम कैसे ट्रीट करेंगे, कैसे हम इसको प्लान करेंगे, सो उसके बारे इसको हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। सो ये पेशेंट देखेंगे, सो इनको जो है एज इनका मोर देन 50, डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है एंड ओवरवेट है। सो हाई बीएमआई है, प्लस मेडिकल प्रॉब्लम्स हैं एंड ओबीज है, मॉर्बिड ओबीज है। सो ये हमारे लिए एक चैलेंजिंग केस है जिसमें इनको हर बॉडी पार्ट में आप अगर देखेंगे सो हर जगह पे जो है कोई भी बॉडी पार्ट लेंगे सो वहाँ पे आपको लाइपोमा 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 ही दिखाई देंगे। सो इवन हैंड पे, आर्म पे, फ्लैंक्स के अंदर ये फुल ऑफ लाइपोमा है। सो इसको हम कैसे प्लान करेंगे? Because of high risk with lot of medical already medical disorders and overweight and also the age, age is more than 50 years. So इसमें हमारे पास हर तरह से ये चैलेंजिंग केस है। इसका हम ट्रीटमेंट प्लान क्या है वो हम इसमें डिस्कस करते हैं। सो फर्स्ट हमें जो है हमें इसको स्टेज करना है। सो स्टेज का मतलब है कि सारे के सारे लाइपोमा हमें वन टाइम में रिमूव नहीं करने। हम जो है इसको part by part body part लेंगे, जो मोस्ट प्रॉब्लमेटिक है सो उसको हम पहले ट्रीट करेंगे। सो, जो है आ, सबसे पहले जो इनका मेन प्रॉब्लम है that is the arm region. So ये आर्म रीजन है जिसमें <clears throat> सो इनको थाइज में भी है, आर्म में भी है। सो हम जो है पहले कैसे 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 करेंगे, हम एक आर्म लेंगे। सो एक साइड आर्म लेंगे हम। सो ये साइड का हमने सपोज करो आर्म लिया एंड एंड इसके में जो है बेसिकली ये जो पोर्शन है बेसिकली इवन हम जो है ये फोर आर्म को छोड़ देंगे। सो आर्म को लेंगे एंड ये लोअर पार्ट में और ये दो तीन बड़े हैं इसको टैकल करेंगे। सो ये फुल ऑफ लाइपोमा है। सो हम इसमें बेसिकली जैसे हम आर्म लिफ्ट सर्जरी करते हैं, ब्रेकियोप्लास्टी करते हैं, इसमें total excision of lipoma with saggy skin. So जो इवेल्युएट किया था उस टाइम पे लग रहा था काफ़ी स्किन सैग है एंड जो है हमें देखेंगे तो ये देखिए जो लाइपोमा है that is very very big size और ये स्किन भी सैग करनी है। सो ट्राई करेंगे कि लूज स्किन भी निकाल दें एंड जो है लाइपोमा को भी रिमूव कर दें। सो, ऐसे हम इसमें प्लान करेंगे।
अब इसके साथ जो है हम एक ही साइड का आर्म करेंगे बेसिकली, और अगर हमें कोई बड़ा लगा तो लाइपोमा फोर आर्म में रिमूव करेंगे। ये ही ऑलरेडी मोर देन हंड्रेड लाइपोमास हैं अगर हम काउंट करेंगे तो सिर्फ आर्म के अंदर, एंड यहाँ पे भी फुल ऑफ लाइपोमा है। सो हम पहले एक साइड का आर्म करेंगे एंड उसके बाद जो है हम क्या करेंगे, इसके बाद जो हम बॉडी पार्ट करेंगे that is ये थाई रीजन बेसिकली। सो ये बिग लाइपोमास, ये ये बंच ऑफ लाइपोमास हैं, सो मोर देन थर्टी फोर्टी लाइपोमास हैं। सो ये हमें एक्सीजन से निकालने होंगे। सो हम प्लान करेंगे इसको local anesthesia में and only two part. So arm, one side arm plus one side thigh region basically. So thigh और ये बेसिकली कुछ हिप में भी है, सो इसको हम करेंगे। फिर नेक्स्ट सेशन में हम जो है अदर आर्म लेंगे एंड अदर थाई लेंगे। सो वो सेकंड सेशन रहेगा। थर्ड सेशन में हम जो है बेसिकली थर्ड सेशन जो इनका है बेसिकली उसमें मैं दिखाता हूँ क्या करेंगे। <clears throat> उसमें ये जो है फ्लैंक रीजन को हम टारगेट करेंगे। सो ये फ्लैंक रीजन, ये फ्लैंक रीजन जो है इसको टारगेट करेंगे। सो ये वाला है पोर्शन। सो इसमें भी हमें कट करना पड़ेगा एंड मेजर, मेजर जो बड़े बड़े लाइपोमा है ये रिमूव करने हैं। इनका मेन कंसर्न जो है सिर्फ इतना ही है। एंड, uh, <clears throat> सो इस तरह से है। देखिए अगर ये आपको और इस में क्लियर पता चलेगा कितने बड़े हैं, लैक्सिटी है एंड, uh, सो तो हीलिंग का भी प्रॉब्लम हो सकता है, रिकवरी का भी प्रॉब्लम हो सकता है, इसलिए हम लिमिटेड नंबर ऑफ लाइपोमास करेंगे and will try to do under awake anaesthesia. So ये local anesthesia में ट्राई करेंगे, देखेंगे। सो काफ़ी साल से ये सफ़र कर रहे हैं, ओवरवेट भी है। सो मोर देन थर्टी ईयर से he could not wear any T shirt basically, T shirt या शर्ट प्रॉपरली नहीं है। देखिए ये जो मैं कह रहा था वो यहाँ पे अगर हम ये देखेंगे सो ये कम्प्लीटली सैगिनेस है, यहाँ पे पूरा का पूरा ये सैगिनेस है। सो मेरा ये प्लान है कि इसको स्किन के साथ हम रिमूव करें। ये देखिए पूरा का पूरा ये जो है ये लटका हुआ है। सो इस तरह से हम जो है मेजर ये लोअर पार्ट से और यहाँ पर जो है ये देखेंगे तो ये रीजन में जो बड़ा लाइपोमा है उसको हम टारगेट करेंगे। एंड इवन थाइस के अंदर भी है। सो थाइस के भी लाइपोमा जो है वन बाय वन हम टू पार्ट करेंगे and total session three under local anaesthesia, limited number and keeping all, पहले जो है पहले medical checkup, all the blood test, investigation, physician fitness, इनका डायबिटीज स्टेटस, डायबिटीज उसको कंट्रोल में होना चाहिए एंड उसी के बाद हम ये कॉम्प्लिकेटेड सर्जरीज कर सकते हैं। सो, ऐसे हमारा प्लान है एंड uh, जब हम ये सर्जरी करेंगे उसके बाद हम आपको अपडेट करेंगे।